नमस्कार, मैं हूं राघव शर्मा रमन, Jai Ghosh यूट्यूब चैनल से। साथियों, आज मैं गाजीपुर के करंडा क्षेत्र के कुचौरा ग्राम सभा अंतर्गत ऋषिकेश दुबे सना स्वर्गीय गिरिजा शंकर दुबे के आवास पर उपस्थित हुआ हूं। साथियों, हमारे संविधान में समय समय पर जिस चीज़ की आवश्यकता होती है, तमाम तरह के संरक्षण बिल बनते रहे हैं और उसी संरक्षण बिलों में एक महिला संरक्षण बिल है और उस महिला संरक्षण बिल का बहुत अच्छा रिस्पांस देखा जा रहा है, आ भी रहा है और आएगा भी। साथियों, हमारे बीच हैं कुचौरा ग्राम सभा के एक प्रबुद्ध नागरिक और इन्होंने से इन्होंने कुछ अपने उद्गार मीडिया के सामने प्रस्तुत करना चाहा है। मैं आपका नाम पूछता हूँ, आपका नाम क्या है? बोलिए।
मैं ऋषिकेश दुबे मेरा नाम है, मैं कुचौरा ग्राम का रहने वाला अस्थाई निवासी हूँ।
हाँ।
सबसे पहले तो मैं अपने बड़े भैया जो सम्मानित पत्रकार जो हमारे समस्याओं को, सबके समस्याओं को मंच पर पहुँचाने में महती भूमिका अदा करते हैं, उनको मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ।
बोलिए, आप बोलिए।
इसके बाद मैं, मेरी समस्या ये है कि मैं महिला संरक्षण, महिलाओं का मैं सम्मान करता हूँ, ये परम सत्य है। बाकी फिर भी हम हम लोगों के अधिकार के लिए पुरुष संरक्षण बिल की अति आवश्यकता है। ये मेरा माननीय प्रधानमंत्री जी से, श्रद्धेय प्रधानमंत्री जी से, श्रीमान्य जनमानित पदमानित प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि ये आगामी जो ग्रीष्मकाल की बैठक उच्च सदन में हमारे होने वाली है, उसमें पुरुषों का ये विधिगत संरक्षण बिल अतिशीघ्र पास करने की कृपा करें, जिससे कि हमारा, हम पुरुषों का भी सर्वदा समाधिकार विधिगत मिल सके।
चलिए दुबे जी, मैं पूछना चाहूँगा कि जिस तरह से महिला संरक्षण बिल है, क्या आप चाहते हैं कि पुरुष संरक्षण बिल भी बने?
जी जी। जी।
इसके पीछे क्या आशा है, क्या इसका?
इसके इसके पीछे आश्रय ये है कि हम बराबरी का चाहते हैं, एक पक्षीय कानून नहीं बनेगा, एक पक्षी समपक्षी, हम उनका भी सम्मान करते हैं तो हम आशा रखते हैं, आकांक्षी हैं कि हमारा भी वो सम्मान करें, हमारे भी अधिकारों को न काटें, यही मेरा, और उनसे हमारा कोई मतभेद नहीं है, मतलब विधिगत
हाँ। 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 नहीं, मैं ये पूछना चाहता हूँ, महिलाओं के संरक्षण बिल पर आपको कोई आपत्ति है?
नहीं, कोई आपत्ति नहीं है, बाकी हमारा भी हक।
अच्छा, तो कोई इसका साइड इफेक्ट हो रहा है क्या? मैं क्या है?
हाँ, साइड इफेक्ट हो रहा है। ये ये लोग माननीय हर जी अधिकार मिला है, बाकी पुरुषों का दमन हो रहा है।
जैसे महिलाओं को अधिकार मिला है। अच्छा अच्छा।
पुरुषों का दमन किया जा रहा है कानून और वोट कुछ कुछ वोट के राजनीति के लिए भी, जान ली कुर्सी स्वार्थ के लिए, हम सत्य बोल रहे हैं, स्वार्थ के लिए ये पुरुषों का दमन हो रहा है, जो कि अनुचित है सर्वथा।
अच्छा अच्छा।
जी।
तो क्या पुरुष वर्ग जो है महिलाओं से प्रताड़ित हो रहा है महिला संरक्षण बिल की वजह से?
जी जी, एकदम प्रताड़ित हो रहा है।
क्या?
फर्जी कानून जो है, कानून को मतलब समपक्षी चलना चाहिए।
हाँ हाँ।
एक पक्षी कानून, क्योंकि न्याय बराबर होता है, तराजू का पलड़ा है, वो नॉन बैलेंस नहीं होता है, वो हमेशा सेम होता है, बराबर।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो उनको भी भागीदारी मिले, बाकी हमारी भागीदारी का हनन न हो, हमारी भागीदारी छोड़ के ना उनको दिया जाए।
हाँ। अच्छा अच्छा।
जी।
मतलब आप फिफ्टी फिफ्टी चाहते हैं।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जी, कि मतलब हमारा भी हाँ जी।
तो दुबे जी, यह जो महिला संरक्षण बिल है, या आप कह रहे हैं कि पुरुष संरक्षण बिल भी बनाया जाए, आगामी शीतकालीन तो नहीं लेकिन ग्रीष्मकालीन अवकाश वो चलता है, जो सत्र चलता है, उसमें आपने माननीय न्यायपालिका और सदन से रिक्वेस्ट किया है कि इसको भी बनाया जाए।
क्योंकि जी हाँ। जी। जी। जी नहीं। जी हाँ।
तो कुछ ऐसे भी उदाहरण मिलते हैं कि जैसे क्या महिलाओं को संरक्षण बिल मिल जाने से कुछ उत्पीड़न भी होता है क्या?
हाँ उत्पीड़न हुआ है, हम खुद है उत्पीड़ित हैं।
क्या होता है, क्या होता है? आप ही कहते हैं कि नार्या सर्वत्र पूज्यन्ते।
पूजते हाँ तो हम भी हर वक्त पूजते का नारा हमारे भी मिले, हमें भी हर वक्त पूजते, नारी सर्वत्र पूजते, तो हम भी हर वक्त पुरुष हर वक्त पूजते का नारा, ये स्लोगन दें प्रधानमंत्री जी, क्योंकि पुरुष सृष्टि में शिव प्रधान है, विष्णु प्रधान है, ब्रह्मा प्रधान है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। मतलब हाँ। हम्म
जब भी देखिए सनातन से पुरातन से हमारी संस्कृति में, पुरातनी संस्कृति में विष्णु भगवान के नीचे माता लक्ष्मी जी का सिरगामिनी नहीं बनी है, गुड़गामिनी है, तो ये चरणों के नीचे इनका स्थान है, पति परमेश्वर होता है।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म। हम्म
हमारा सनातनी व्यवस्था है। ये वोट की राजनीति से इनको कपार पर बैठा देने से नहीं है हमारा हक लेने की।
हाँ हाँ हाँ।
जी, बहुत कष्ट है।
नहीं, वो तो है दुबे जी की पत्नी है तो अपने आप को अगर पतिव्रता है तो चरण में ही उसकी सेवा जो है रहती है, लेकिन आज के परिवेश में वह जो बराबरी का अधिकार मिल गया है उसको अब चरण में नहीं रखा जा सकता।
जी जी। जी हाँ जी ये हाँ ना कि जी उससे
लेकिन अगर पत्नी है तो पत्नी धर्म का निर्वहन करना चाहिए और दोनों को जी परिवार के गाड़ी को चलाने के लिए दो पहिए की तरह से काम करना चाहिए।
जी जी हाँ निर्वहन करे जैसे हम पुरुष धर्म। हाँ एक लेकर हाँ अवश्य जी जी धन जी ये
जी, तो ये मैं चाहूँगा कि माननीय न्यायपालिका सदन और हमारे जितने भी एमपीज हैं वो लोग इसको महिला संरक्षण बिल की तरह से पुरुष संरक्षण बिल का भी प्रस्ताव को आप रखें, सदन में पास करें ताकि जो जो हाँ, तो जो दोनों पक्ष है, दोनों पक्ष को समान अधिकार मिल सके और कोई किसी से प्रताड़ित न हो।
क्योंकि डबल इंजन की सरकार है तो एक इंजन फेल ना हो। हाँ जी उसको ना हो।
जैसा कि इनका उद्गार था, इनका जो सुझाव था।
नहीं हाँ क्योंकि डबल इंजन की सरकार है तो डबल इंजन की सरकार है तो एक इंजन फेल ना होने पाए, वो भी जान है, पुरुष जान है स्त्री का।
हाँ। जी जी
जी, सनातनी पुरातनी शिव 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 हैं।
हाँ। चलिए, ये थे आ, श्री आ, क्या नाम से आपका ऋषिकेश दुबे जी, जिन्होंने बहुत अच्छा प्रस्ताव दिया है मीडिया के माध्यम से।
ऋषिकेश दुबे जी। जी धन्यवाद।
मैं चाहूँगा कि सारे लोग आ, इसको जो है सदन में इसको माननीय जो हमारे प्रतिनिधिगण हैं इसको सदन में उठाएं और जितने भी प्रताड़ित लोग हैं या जितने भी पीड़ित लोग हैं उनका जो है आवाज़ को बुलंद करें और पुरुष संरक्षण बिल का नेतृत्व करके उसको पास कराएं।
राघव भैया जी आपको।
धन्यवाद, नमस्कार, प्रणाम।
भविष्य के लिए ये।
मैं हूं राघव शर्मा रमन। इस वीडियो को अधिक से अधिक मात्रा में लाइक करें, subscribe करें।